सिवान जिले के जिर्यदई प्रकंड छेतरी के बिजयीपुर गाउं में फूर्चंद राम मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा पुर्व मुख्य मंत्री करपूरी ठाकुर की जैनती एवं पुर्व बिधायक फूर्चंद राम की पूर्णतित था उनकी पतनी परवत्ती कुवन का स राध कर्म संपन हुआ सर्व प्रथम तीनों महा मानों के चित्र पर पुस्प अर्पित कर उनके ब्यक्तित्व कृतित्व पर चर्चा किया गया लोजपा नेता सह पूर्व जिला पार्सत बिनो तिवारी ने कहा कि गरिबों के मसीहा करपूरी ठाकुर एवं फूलचंद ब उनके कहा कि आज भी भी हर में करपूरी मॉडल पर कार्य नहीं किया जा रहा है क्योंकि करपूरी ठाकुर ने सभी बर्गों एवं समाज को एक मंच पर लाने के लिए रोड मैप त्यार किया था उन्होंने कहा कि वे दोनों महा मानव आजीवन दीन दुख्यों के लिए नेती थी है लोग कहते हैं कि काफी सादगी भरा जीवन उनका था विधायक रहते हुए भी उन अपने जीवन को काफी सादगी पूर्वक निर्वाहन किया क्या कहेंगे उनके जीवन परचे के वारे में देखिए फुल्चंद राम बहुत गरीब परिवार से मैदूर परि इतने उच अस्तर के नेता थे कि उनको विपी सिंग, देवी लाल, जॉज फर्णान्रीज, इस सारे लोग उनको बाई नेम जानते थे और वो हमेशा दलित, सोशित, समाज के बंचित लोगों के लिए जीवन भर काम करते रहे हैं मुखमंत्री, नितिश कुमार जी, लालू जादाव जी, सारे लोगों से बहुत सिनियर नेता थे और उन लोग भी उनको फुल्चन भाई कहके ही बुलाते थे और करपूरी जी के तो बहुत प्रिय थे, मने आज उनका पुर्णे तिथी है और करपूरी जी का जनम दिन है करपूरी जिस दिन हमारे पिता जी का देहान्त हुआ था, तो दोनों आदमी का साथे साथ लोग मना रहा था एक तरफ पुर्णयतिति मना रहा था और एक तरफ जन दिवस मना रहा था लोग कहा कि इसे करपुरी जी और फुलचन बावु में इतना प्रेम था कि देखी उनके जनम दीन के दीन इनकी मिर्थू हुई है काथी सादगी भारा जीमोर रहा था हमने कब से कब विधायक रहे थे और उस समय की क्या इस्तिती थे आपके परिवार की हमारी परिवार की इस्तिती तो बहुत खराब थी बहुत देनीय इस्तिती थी और बहुत लोग प्रिय थे उस समय जब उचुनाव जीते थे अनई 177 मे तो उनको चुनाव में इतना लोग पिरियत है कि भोट के साथ लोग नोट भी दिया था उनको कम से कम 13-14,000 रुपया उस समय उनको लोग बैलेट बॉक्स में पैसा डाल करके दिया था और विधायक बनने के बाद उस साइकिन से चलते थे इस तरह के विधायक उठे है कितने वुरों तक विधायक रहते थे किन की सरकार थे उसें उसे में जनता पार्टी की सरकार थी करपुई शाकूर्च शिस्वश्वनिष्टर थे नहीं के अधेक्स्टा में सरकार पर बनी थी उनके जीवन का कोई ऐसा सीख जो आपको बच्पन में दिया करते थे अगर कोई ऐसा है तो साजा के लिए पिता जी का जीवन का सीख तो हमको बहुत मिला है बहुत सारा चीज हमको बताते थे और उन्हीं के बताए उपदेश पर हम आज भी चल रहे हैं क्या संदेश देंगे आज उनकी पूनितीटी है तो समाज के जो लोग हैं छेत्र के लोग हैं उनको क्या संदेश देश संदेश मेरा यही है कि सच्ricular और इमंदार आदमी को आगे बढ़ने में बहुत कशनाई होता है लेकिन उसका जीवन का जितना भी कार्ज काल होता है वो सरानिय होता है इसलिए इमंदारी से और समाज के लिए दलीत सोसीत जो बंचीत हैं उनके लिए काम करना चाहिए आपके नजर में जो आज की राजनीती है जो तड़क भड़क और चमक है और आपके पिता जी के समय की राजनीती बिल्कुँ साधगी की थी कि क्या अंतर है इसमें अंतर तो बहुत है कि आज और उस समय में यह अंतर है कि हमको पिता जी बोले कि तुम राजनीत में मत जाना कि काहें कि राजनीत अप अच्छे लोगों के लिए नहीं है कि अब पर्षे बढ़ा दिपक राम गराम विजय पूर मैरवाश्य वाम